नमस्कार दोस्तों, मैं आपका साथी कुलदीप कुमार मेघवाल। आज हम मेघवाल समाज की संस्कृति और उन लोगों का रहन सहन के बारे में पढ़ेंगे। आज हमारा भाग है मेघवाल समाज का इतिहास का भाग नंबर सात है। भी मेघवाल समाज के जो लोग हैं राजस्थान से निकल के भारत के किन किन प्रांतों में फैल गए, वहाँ अपना जीवन स्थापित कर लिया और व्यवसाय स्थापित कर लिया। एजुकेशन में, शिक्षा में उन्होंने अपना प्रचार प्रसार किस किया। पुराने समय से लेकर आधुनिक समय तक उनका इस इस प्रकार कैसे क्या रहा, इन सब बातों के बारे में पढ़ेंगे। मेघवंशियों का पेशा कृषि तथा बुनाई था। वह वर्ष के दो फ़सलें लेते थे। शेष समय में वे अन्य समृद्ध गतिविधियों में व्यस्त रहते थे। राजस्थान के देहाती इलाकों में भी वे समुदाय कई लोगों छोटी छोटी बस्तियों में रहते थे। उनके आवास ग्यारह की ईंटों के बने हुए गोलाकार झोपड़ियाँ, जिन पर रंगीन ज्यामितीय डिजाइन के विचित्र होते थे, जिन्हें हम विस्तृत जड़ा हुए दर्पण कार्य से सजा जाता था। और बीते समय में मेघवाल समुदाय मुख्य व्यवसाय कृषि श्रम था। बुनाई विशेष रूप से खादी के कर्मठ तथा मुख्य व्यवसाय से से जुड़े हुए थे। उनके मुख्य व्यवसाय में थे महिलाएँ अपने कढ़ाई के काम के के लिए प्रसिद्ध थी। ऊन और सूती कपड़ों के बढ़िया बुनकर अपना व्यवसाय करती थी। मेघवालों में कुछ में से कुछ राजस्थान से मुंबई, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर आदि प्रांतों में फैल गए। महाराष्ट्र और बिहार अलग अलग राज्यों में फैल गए और वहाँ जाके अपने का कार्यक्रम किया और कार्य के क्षेत्र में आज मेघवाल समाज पर शिक्षा में, व्यवसाय में अपनी अलग पहचान बनाए हुए हैं। सन उन्नीस सौ छत्तीस में बी एच मेहता के शोधकर्ता ने एक अध्ययन में कहा गया कि गाँव के मनुष्य जीवन से बचने के लिए वे अधिकतर शहरों की ओर गए। शहरों में महसूस किया कि शहर में भीड़ और अस्वस्थ कर परिस्थितियों के बावजूद उन्हें जीवन में सुधार हुआ। आज मेघवालियों की शिक्षित संख्या बढ़ रही है, वे सरकारी नौकरियाँ प्राप्त कर रहे हैं। पंजाब जो राजस्थान का टच में एरिया है, विशेषकर अमृतसर, जालंधर, लुधियाना जैसे शहरों में खेल, होजरी, चिकित्सा क्षेत्र तथा उपकरणों, धातुओं के उत्पादन करने वाले कारखानों में मजदूर कर रहे हैं और उनमें से कुछ अपना जीवन व्यवसाय लघु उद्योग भी स्थापित कर चुके हैं। जीवन के इस बदलाव के लिए छोटे व्यापार से और बड़ी इकाइयों से जुड़े हुए हैं, वह उनका प्रमुख सहारा है। जम्मू कश्मीर की भूमि सुधारों में सफल कार्यान्वयन के बाद छोटे किसान बन गए हैं और पाकिस्तान से भारत आने के बाद मेघों ने भी अलवर के राजस्थान की बंजर भूमि दी गई, वहाँ उन्हें मेहनत की और बापू गोपीचंद ने उन्हें इस पर प्रक्रिया में बहुत सहायता की और भूमि उपजाऊ बनाई। उनके प्रधान भोजन में मेघवालों का मुख्य भोजन था चावल, गेहूँ, मक्का आदि शामिल था। दालों में मूंग की उड़द, चना दाल थे, वे शाकाहारी नहीं थे। जम्मू कश्मीर के एक धार्मिक नेता भक्ता राय केरन वाले ने नेतृत्व में एक बहुत बड़ा मेघवाल मेघवंश समुदाय को एक शाकाहारी बना दिया। कृपया उदाहरण से जुड़े हैं। पारंपरिक मेघवाल समाज में की महिलाओं को ज़्यादा कमतर होती हैं। परिवार के बीच में बातचीत माध्यम यौवन से पहले ही शादी तय कर दी जाती है। शरीर बढ़ते शरीर शादी के बाद पत्नी पति के घर जाती है और उस समय मायके में आती है। जब पिता द्वारा बच्चों को उत्तरदायित्व देने लगते हैं। इस प्रकार पत्नी को मुआवजा देने के लिए तलाक की अनुमति देने की परंपरा भी है। यदि किसी बात को नापसंद करते हैं तो व्यक्ति का हुक्का पानी बंद कर देते हैं और इस समाज में अनेक बुराइयाँ भी हैं और इसे तुच्छ मामलों को इस्तेमाल किया जाता है, जिससे मेघवाल महिलाओं को सामाजिक कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। परंतु आज के आधुनिक समय में मेघवाल समाज अपनी अलग ही पहचान बनाए हुए हैं। मेघवाल समाज राजस्थान से निकलकर मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हिमाचल, हरियाणा के क्षेत्रों में फैला हुआ है और आज मेघवाल समाज राजनीति में ही नहीं, शिक्षा के क्षेत्र में अपनी अहम भूमिका निभा रहा है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि मेघवंशियों का मुख्य व्यवसाय कृषि, चर्मकार तथा बुनाई का काम प्रमुख था। ये था आज का मेघवंशियों का पेशा, उसका कार्य।